Hello students, this is Tanusri. So today we will start exercise number 46 from lines, angles and circles. So let's start. Question number 1. Pick the closed curves from the figures given below. तो देखो यहाँ पे कुछ फिगर्स दिया हुआ है, इसमें से हमें चूज करना है कौन सा है क्लोज्ड कर्व्स की फिगर, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्लोज्ड कर्व क्या है, जब हम एक पॉइंट यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे ड्रॉ करना और यहाँ पे ही हम ख़त्म करेंगे, ठीक है। तो स्टार्टिंग और एंड पॉइंट यहाँ पे ही होगा, ठीक है, और ये पूरा क्लोज्ड रहेगा, तो ये हो जाएगा क्लोज्ड कर्व, ठीक है। तो देखो यहाँ पे कौन सा है क्लोज्ड कर्व, तो ये है, तो ये हो जाएगा। और क्या है, ये नहीं है, ये है, तो ये भी हो जाएगा, और ये भी नहीं है, ठीक है। तो ये दो फिगर्स हो जाएगा क्लोज्ड कर्व्स की figure. Question number 2, pick the closed figures which are not made of line segments. तो देखो यहाँ पे जो क्लोज्ड फिगर्स दिया हुआ है इसमें से कौन सा लाइन सेगमेंट से हम ड्रॉ नहीं कर सकते हैं। तो देखो ये हम लाइन सेगमेंट से ड्रॉ नहीं कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा। अभी देखो ये तो लाइन सेगमेंट से ही ड्रॉ करना है, तो ये नहीं होगा। ये भी लाइन सेगमेंट से ड्रॉ नहीं होगा, तो ये भी हो जाएगा। और ये तो लाइन सेगमेंट से हम ड्रॉ करेंगे, ठीक है, तो हो जाएगा आंसर ए और C. Question number 3, study the adjoining figure and fill in the blanks. तो देखो ये हमें ड्राइंग देखना है और ब्लैंक्स को फिल करना है, ठीक है। तो ये करने से पहले एक बार 46 का जो Introduction पार्ट है वो ज़रूर देख लेना, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी। तो देखो फर्स्ट क्या है, the centre of the circle is the point dash. तो देखो ये सर्कल है, ठीक है, तो सेंटर क्या होता है, जो बीच का जो पॉइंट होता है वो हो जाता है सेंटर। तो यहाँ पे सेंटर क्या है, ए, ठीक है, तो सेंटर हो जाएगा ए। अभी देखो the diameter of the circle is dash. तो डायमीटर क्या होता है, जो सर्कल है इसका जो सेंटर है, सेंटर से अगर एक लाइन हम ड्रॉ करें तो सरकमफरेंस के ऊपर, सरकमफरेंस क्या होता है, सर्कल का बाउंड्री होता है, ठीक है, सरकमफरेंस। तो सरकमफरेंस के ऊपर किसी भी दो पॉइंट में अगर टच करे तो वो लाइन हो जाएगा डायमीटर, ठीक है, जो सेंटर से ही जाएगा, ठीक है, जो लाइन हम ड्रॉ करेंगे सिर्फ सेंटर से, तो वो हो जाएगा डायमीटर, ठीक है। Introduction पार्ट ज़रूर देखना और क्लियर हो जाएगा। तो ये हो जाएगा डी ई। अभी देखो dash dash and dash are the radii of the circle. तो रेडी मीन्स रेडियस, तो रेडियस क्या होता है, जो सेंटर होता है, सेंटर से ये सरकमफरेंस जो है इसके ऊपर किसी भी पॉइंट, किसी भी पॉइंट से जो लाइन हम ड्रॉ करते हैं, सेंटर से सरकमफरेंस के ऊपर किसी भी पॉइंट में हम जो लाइन ड्रॉ करते हैं वो हो जाता है रेडियस, ठीक है। तो देखो ये यहाँ पे क्या होगा, ए एफ होगा, ए डी होगा, ए ई होगा, ठीक है। तो देखो ए डी A E and A F are the radii of the circle. अभी नेक्स्ट देखो, the chords of the circle are dash and dash. तो देखो कॉर्ड्स क्या है, कॉर्ड्स जो सर्कल की सरकमफरेंस है, सरकमफरेंस के ऊपर किसी भी दो पॉइंट अगर हम ज्वाइन करें तो वो हो जाता है कॉर्ड, ठीक है। तो देखो कॉर्ड्स क्या हो जाएगा इस सर्कल का, बी सी एक होगा, ठीक है, तो बी सी होगा और एक क्या होगा, और एक होगा डी ई, ठीक है। अच्छा, अभी देखो the points dash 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 and dash are on the circle. तो देखो कौन सा पॉइंट सर्कल के ऊपर है वो हमें यहाँ पे लिखना है, ठीक है। तो सर्कल के ऊपर, तो सर्कल के ऊपर मीन्स ये जो सरकमफरेंस है बाउंड्री, इसके ऊपर कौन सा कौन सा पॉइंट्स है। तो देखो कौन सा कौन सा पॉइंट्स है, B E C D F, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा B E C D and F are on the circle, ठीक है। अभी नेक्स्ट देखो the points dash and dash lie in the exterior of the circle. तो देखो कौन सा कौन सा पॉइंट्स सर्कल के बाहर हो है, ठीक है। एक्सटीरियर मीन्स सर्कल के बाहर कौन सा पॉइंट है, ठीक है, एक्सटीरियर पॉइंट। तो यहाँ पे देखो सर्कल के बाहर कौन सा पॉइंट्स है, पी और क्यू, तो हो जाएगा पी एंड क्यू। नेक्स्ट देखो the points dash dash and dash lie in the interior of the circle. तो interior of the circle means कौन सा पॉइंट सर्कल के अंदर में है, ठीक है। इंटीरियर मीन्स अंदर का पॉइंट, इंटीरियर पॉइंट, ठीक है। तो देखो सर्कल के अंदर कौन सा कौन सा पॉइंट है, ये एक पॉइंट है ए, ठीक है, ये एक पॉइंट है, एक पॉइंट एम है, एक पॉइंट एल है, ठीक है। तो हम लिखेंगे A L and M lie in the interior of the circle, ठीक है। अभी नेक्स्ट देखो dash and dash are semi circles. तो सेमी सर्कल्स क्या होता है, सर्कल की जो डायमीटर होता है, डायमीटर सर्कल को दो पोर्शन में डिवाइड कर देता है, ठीक है। तो हाफ हाफ पोर्शन में डिवाइड करता है, वही हो जाता है सेमी सर्कल। तो एक ऊपर का पोर्शन ये एक सेमी सर्कल हो जाता है और नीचे का पोर्शन ये भी एक सेमी सर्कल हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो एक हो जाएगा डी एफ ई और एक हो जाएगा डी सी ई, ठीक है। तो हम लिखेंगे D F E and D C E, ठीक है, आर सेमी सर्कल्स। नेक्स्ट देखो E D is equal to dash into F. तो ई डी क्या है, ई डी डायमीटर है सर्कल का, ठीक है। अभी देखो डैश इंटू एफ, तो एफ क्या है, एफ है रेडियस, ठीक है। तो डायमीटर और रेडियस का एक रिलेशन, दो रिलेशन हमने पढ़ा है Introduction पार्ट में, ठीक है। तो वो ही यहाँ पे होगा। देखो तो क्या हो जाएगा, डायमीटर होता है क्या, रेडियस का डबल हो जाता है डायमीटर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, E D is equal to टू इंटू एफ। अभी देखो next, F is equal to dash into E D. तो ए एफ, एफ रेडियस है और ई डी, ई डी क्या है, ई डी डायमीटर है। तो रेडियस क्या हो जाता है, डायमीटर का हाफ हो जाता है रेडियस, है ना। तो यहाँ पे हो जाएगा हाफ, ठीक है। अभी देखो B C is a dash of the circle. तो बी सी, बी सी देखो, बी सी क्या है, सर्कल का कॉर्ड है, है ना। तो ये हो जाएगा कॉर्ड। अच्छा, अभी देखो the longest chord of the circle is, ये भी हमने पढ़ा है। तो लॉन्गेस्ट कॉर्ड क्या होता है, सर्कल की डायमीटर होता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा D E.
क्वेश्चन नंबर फोर है, कॉम्पास यूज़ करके एक सर्कल ड्रॉ करना है जो रेडियस दिया हुआ है सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। तो हमें चाहिए एक स्केल, ठीक है, और चाहिए कॉम्पास चाहिए, ठीक है, और ऐसे पेंसिल चाहिए, ठीक है। ऐसे हम यहाँ पे रखेंगे और ये सेम लेवल का रहेगा, ठीक है। अभी हम करेंगे, देखो सिक्स सेंटीमीटर फर्स्ट ड्रॉ करेंगे। तो देखो यहाँ पे one two three four five six, ठीक है। तो सिक्स सेंटीमीटर इतना तक होगा। तो हम फर्स्ट ड्रॉ करेंगे, ऐसे पॉइंट कर लेंगे और यहाँ पे एक पॉइंट कर लेंगे। अभी हम ज्वाइन करेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा सिक्स सेंटीमीटर। अभी हम मेज़र लेंगे सिक्स सेंटीमीटर का, ऐसे, ठीक है। अभी हम सर्कल ड्रॉ करेंगे। तो सेंटर यहाँ पे किसी भी एक जगह में रख के अभी हम सर्कल ड्रॉ करेंगे, ठीक है। अभी सेंटर हम देंगे ओ, ठीक है, और यहाँ पे रेडियस हो जाएगा सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। तो हम लिखेंगे रेडियस यहाँ पे एक नाम दे देते हैं ओ ए, ठीक है। तो ये हो जाएगा O A, radius O A is equal to six centimetre, ठीक है। ये पेन से लिख लेना। अभी नेक्स्ट है 4.8, ठीक है। तो 4.8 कहाँ पे होगा, 4 और 5 के बीच में 4.8 होगा। तो यहाँ पे देखो 1 2 3 4, ठीक है। अभी 4.8 हो जाएगा, देखो 1 2 3 4 5 6 7 8, ठीक है। तो इतना तक हो जाएगा 4.8, इतना तक, ठीक है। 1 2 3 4, 4.5 6 7 8, इतना तक होगा, ठीक है। 4.8 सेंटीमीटर। अभी हम मेज़र लेंगे 4.8, अभी सर्कल ड्रॉ करेंगे, ठीक है। अभी सेंटर ओ दे देंगे और रेडियस ऐसे दे देंगे ये 4.8 सेंटीमीटर, ठीक है। Radius O A is equal to 4.8 centimetre. Next है 5.8 सेंटीमीटर, तो हम लेंगे, देखो यहाँ से हम लेंगे 1 2 3 4 5, 5.8, तो 5 6 7 8, ठीक है। तो 5.8 इतना तक होगा, ठीक है। इतना तक मेज़र लेंगे, लेके फिर ऐसे ही करेंगे। और नेक्स्ट है 6.5 सेंटीमीटर, तो कहाँ पे होगा, यहाँ से हम मेज़र लेंगे 1 2 3 4 5 6, 6.5, तो ये हो जाएगा 1 2 3 4 5, इतना तक हो जाएगा 6.5, ठीक है। तो इतना तक लेके फिर ऐसे करना है।
Question number 5, same point O as a centre हमें लेना है। अभी 3 सर्कल्स ड्रॉ करना है, ठीक है। तो रेडियस होगा 3 सेंटीमीटर, 4 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर। तो फर्स्ट हम 3 सेंटीमीटर ड्रॉ करेंगे।
थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। अभी हम फोर सेंटीमीटर ड्रॉ करेंगे और अभी five centimetre, three centimetre, four centimetre, five centimetre. अभी हम मेज़र लेंगे थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। अभी सर्कल ड्रॉ करेंगे। ये थ्री सेंटीमीटर, अभी हम करेंगे फोर सेंटीमीटर, तो सेंटर सेम ही रहेगा, ठीक है। अभी फाइव सेंटीमीटर, सेंटर सेम रहेगा, ठीक है। ये हो जाएगा थ्री सेंटीमीटर, ये हो जाएगा फोर सेंटीमीटर और ये हो जाएगा फाइव सेंटीमीटर। तो ये थ्री सेंटीमीटर, ये फोर सेंटीमीटर और ये फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो ओ सेंटर, ये ए, ये बी, ये सी, ठीक है। तो O A is equal to three centimetre, O B is equal to four centimetre और O C is equal to five centimetre.
Question number 6, what is the relation between the lengths of the radius and the diameter of a circle? तो देखो रेडियस और डायमीटर के बीच का जो रिलेशन है वो हमें यहाँ पे लिखना है, ठीक है। तो हमें पता है, फिर से हम देख लेते हैं। देखो एक सर्कल ये है, ठीक है। अभी सेंटर सपोज ओ है, ठीक है। तो, अ, रेडियस क्या होगा, रेडियस ओ ए, ठीक है। अभी डायमीटर क्या होगा, डायमीटर सपोज बी सी, ठीक है। तो ओ ए रेडियस है तो ओ सी भी तो रेडियस ही है, है ना, और डायमीटर क्या है बी सी। तो देखो रेडियस, रेडियस और डायमीटर के बीच का रिलेशन हमें फाइंड करना है। तो रेडियस क्या हो जाता है, देखो सपोज ओ सी, ओ सी रेडियस है तो रेडियस हो जाता है डायमीटर का हाफ, है ना, डायमीटर का हाफ होता है रेडियस। तो यहाँ पे हो जाएगा देखो हाफ इंटू डायमीटर, ठीक है। और एक देखो हम देखेंगे डायमीटर क्या होता है, डायमीटर जो है बी सी, ठीक है। तो ये क्या होता है, ये जो रेडियस होता है इसका डबल हो जाता है डायमीटर, है ना। तो ओ सी का डबल है डायमीटर, तो हो जाएगा टू इंटू रेडियस, ठीक है। तो यही रिलेशन है। Question number 7, find the radius of a circle whose diameter is 7 centimetre. तो देखो रेडियस फाइंड करना है, डायमीटर दिया हुआ है, ठीक है। तो हमें फॉर्मूला पता है, radius is equal to half into diameter, ठीक है। तो हाफ इंटू डायमीटर कितना है, 7 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे हम लिख देंगे, ठीक है। तो अभी देखो हाफ इंटू सेवन तो हो जाएगा 7 डिवाइडेड बाई 2 सेंटीमीटर, ठीक है। अभी हम देखते हैं 2 से 7 को डिवाइड करके टू थ्री ज़ा सिक्स, वन आ जाएगा, अभी पॉइंट के लिए 0 आ जाएगा, टू फाइव ज़ा टेन, ठीक है। तो हो जाएगा 3.5 centimetre. Next radius is equal to half into diameter, तो यहाँ पे हम लिखेंगे हाफ इंटू टू मीटर, 2 मीटर, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कैंसिल हो जाएगा ये, ठीक है, ऊपर नीचे तो हो जाएगा 1 मीटर आंसर। नेक्स्ट ये फॉर्मूला हम लिखेंगे, फिर हम ये पुट करेंगे तो हाफ इंटू 5.12 सेंटीमीटर, ठीक है। अभी देखो ये हो जाएगा 5.12 डिवाइडेड बाई 2 सेंटीमीटर, तो हम देखेंगे डिवाइड करके, तो देखो टू टू ज़ा फोर, वन हो जाएगा, अभी 1 आ जाएगा, टू फाइव ज़ा टेन, अभी 1 आ जाएगा, टू टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ठीक है। तो पॉइंट यहाँ पे हो जाएगा 2.56 centimetre. Question number 8, find the diameter of a circle whose radius is 8 centimetre. तो देखो रेडियस दिया हुआ है और डायमीटर फाइंड करना है, तो फॉर्मूला क्या है, diameter Is equal to two into radius, ठीक है। तो टू इंटू रेडियस कितना है, एट सेंटीमीटर, तो अभी मल्टीप्लाई हो जाएगा एट टू ज़ा सिक्सटीन सेंटीमीटर, ठीक है, डायमीटर हो जाएगा सिक्सटीन सेंटीमीटर। नेक्स्ट देखो ये फॉर्मूला हम लिख लेंगे फर्स्ट, फिर टू इंटू रेडियस कितना है, इलेवन सेंटीमीटर, ठीक है, तो हो जाएगा इलेवन इंटू टू हो जाएगा twenty two centimetre. Next two into radius कितना है, टू पॉइंट थ्री फाइव सेंटीमीटर, ठीक है, अभी मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो ज़ीरो वन कैरी हो जाएगा सेवन फोर, ठीक है, अभी राइट साइड से टू डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। तो फोर पॉइंट सेवन ज़ीरो ये भी हम लिख सकते हैं, या तो पॉइंट के बाद ज़ीरो छोड़ के भी हम लिख सकते हैं, ठीक है, तो फोर पॉइंट सेवन सेंटीमीटर ऐसे भी लिख सकते हैं।
तो ये था Exercise 46। हम नेक्स्ट Video में Exercise 47 स्टार्ट करेंगे।